ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम, सबका स्वागत है दोस्तों। कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों कल 9 अगस्त शुक्रवार को Ghuspaithiya नाम की हिंदी फिल्म थिएटर में रिलीज़ हुई है। मुझे इस फिल्म के बारे में कुछ भी नहीं पता था, जस्ट, uh, मैंने देखा बुक माई शो पर फिल्म लगी है तो मैं देखने के लिए चला गया था। फिल्म में विनीत कुमार सिंह, Urvashi Rautela, अक्षय ओबेरॉय आदि आदि मुख्य भूमिका में है और Susi Ganeshan ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया है। इससे पहले उन्होंने 5 तमिल फिल्मों को और एक हिंदी फिल्म को डायरेक्ट किया था। ये उनकी 7वीं फिल्म है और दूसरी हिंदी फिल्म है। अ, सबसे पहले थोड़ा सा कहानी के बारे में हम चर्चा करते हैं। तो रवि राणा, विनीत कुमार सिंह ने कैरेक्टर प्ले किया है। एक प्रामाणिक, अ, ईमानदार ऐसा पुलिस ऑफिसर होता है। उसके उच्च अधिकारी उसे एक टास्क देते हैं फ़ोन टैपिंग का। कई सारे बड़े-बड़े पॉलिटिशियंस और पुलिस डिपार्टमेंट के भी कुछ बड़े अधिकारी, उनके फ़ोन टैप करने का काम दिया जाता है विनीत कुमार सिंह, सॉरी रवि राणा को, मतलब उनके पात्र का नाम है रवि राणा। तो वो फ़ोन टैप करते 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 कई सारे बड़े-बड़े लोगों के सीक्रेट्स रवि राणा को पता चलते हैं। पहले तो वो बहुत प्रामाणिक होता है, परंतु बाद में फिर उन लोगों को ब्लैकमेल करके वो उनसे पैसे लेने लगता है छुपके से। हालांकि वो पैसे अपने पास में नहीं रखता, एक मनी भाई नाम का कैरेक्टर उन्होंने दिखाया है, तो उसके पास वो पैसे रखता है ब्लैक का वाइट वगैरह करने के लिए। तो ये सब कुछ करते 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 एक दिन वो अपनी पत्नी का ही कॉल सुन लेता है और पता चलता है, शुरुआत अंशुमान नाम के लड़के के साथ में उसकी पत्नी बात कर रही होती है। शुरुआत में उसे लगता है कि उसकी पत्नी के जैसे अंशुमान के साथ में अफेयर है। बाद में और कॉल्स जब वो सुनने लगता है तब उसे पता चलता है कि भाई अंशुमान तो उसकी पत्नी को ब्लैकमेल कर रहा है। अब ये जो अंशुमान है, अक्षय ओबेरॉय ने कैरेक्टर प्ले किया है, वो एक साइबर स्टॉकर उसे दिखाया है, सॉफ्टवेयर इंजीनियर है। कई सारी महिलाओं को, लड़कियों को वो फंसाता रहता है अपने जाल में। और इसी प्रकार से उसने रवि राणा की पत्नी को भी फंसाया है। रवि राणा की पत्नी का कैरेक्टर Urvashi Rautela ने प्ले किया है। उसकी पत्नी को, रवि राणा की पत्नी को सोशल मीडिया से शुरुआत में ऑब्सेस्ड दिखाया है, लोगों के लाइक्स कमेंट्स वगैरह से। तो यही सब का फ़ायदा अंशुमान उठाता है। तो शुरुआत में तो रवि राणा की पत्नी को उसकी मीठी मीठी बातें पसंद आती है, वो उसके साथ वीडियो चैट वगैरह भी करने लगती है। फिर उसी वीडियो चैट में से एक स्क्रीनशॉट निकाल कर अंशुमान उसे ब्लैकमेल करने लगता है। अब इसके बाद में कहानी आगे कहाँ जाएगी जाएगी वो तुरंत कोई भी गेस कर सकता है। ऑब्वियसली फिर रवि राणा कैसे अंशुमान के पीछे जाता है, कैसे उसको वो पकड़ता है। फिर अंशुमान भी रवि राणा को ऑब्वियसली ब्लैकमेल करेगा, क्योंकि रवि राणा ने भी कई सारे लोगों को ब्लैकमेल करके पैसे लिए हुए होते हैं बड़े बड़े पॉलिटिशियंस वगैरह से। तो अंशुमान भी इसको ब्लैकमेल करता है, वो उसको क्या कर रहा है, कैसे पकड़ता है, दोनों की हाथापाई वगैरह, और एंडिंग में ऑब्वियसली अंशुमान ही हारने वाला है वगैरह, ये तो कोई भी गेस कर सकता है। तो यही फिल्म की कहानी है। देखिए, कहानी सुनकर के भले ही थोड़ा सा किसी को इंटरेस्टिंग लग सकता हो, परंतु फिल्म का डायरेक्शन सच में बहुत ज़्यादा ख़राब था, बहुत ज़्यादा ख़राब, बिल्कुल किसी चीप बी ग्रेड फिल्म की तरह ही फिल्म लग रही थी। परफॉर्मेंसेस भी इतने ख़राब थे, इतने ख़राब थे ना, फिल्म कई जगहों पर हमें लिटरली इरिटेट करती है, बिल्कुल एम्बेरेसिंग ऐसा अनुभव, एक्सपीरियंस फिल्म देती है। बहुत ज़्यादा ख़राब प्रेजेंटेशन था, डायरेक्शन था। डायरेक्शन तो ख़राब था ही, परंतु उसके साथ में ही कैरेक्टर डेवलपमेंट, स्टोरी, उस पर भी उन्होंने कोई काम नहीं किया था। शुरुआत में एक बार जब रवि राणा को अंशुमान के बारे में पता चलता है, उसके बाद एंडिंग तक वो ज़बरदस्ती उन दोनों की एक दूसरे के साथ में नोकझोंक दिखाई है और बात इरिटेट करने लगती है। एक ही बात को जैसे वो बार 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 रिपीट कर रहे हो ऐसे ही लग रहा था। ऊपर से जो बैकग्राउंड म्यूज़िक है, सॉन्ग्स वगैरह, वो सच में सच में परेशान करते हैं, असहनीय हो जाता है वो एक लिमिट के बाद में। फिल्म में, थिएटर में कम से कम जब मैं देख रहा था ना, बहुत असहनीय हो गया था, इरिटेट कर रही थी वो सारी बातें। ऊपर से परफॉर्मेंसेस वगैरह तो ख़राब थे ही सबके। मतलब विनीत कुमार सिंह वगैरह इनकी अच्छी फिल्में भी हमने देखी हुई है जहाँ पर उनका परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया था, भले ही उनकी आइडियोलॉजी वगैरह कुछ भी हो, परंतु मैं परफॉर्मेंसेस की केवल यहाँ बात कर रहा हूँ। परंतु यहाँ पर पता नहीं डायरेक्टर वो अच्छा परफॉर्मेंस नहीं निकाल पाए या बिल्कुल ही जैसे बिना इच्छा के उन्होंने फिल्म को बनाया हो, ऐसा लग रहा था। बाकी तो फिल्म के बारे में कुछ भी बताने जैसा है नहीं, फिल्म सच में बहुत ख़राब थी। मैं Ghuspaithiya को दूंगा two out of ten stars. Parental guidance की बात करें तो यूएस सर्टिफिकेट के साथ इसे थिएटर में रिलीज़ किया गया है। फिल्म में कोई ऐसी सेक्स न्यूडिटी वगैरह है नहीं। बाकी गलती से जिन मित्रों ने इस फिल्म को देखा हो, आपका अनुभव कैसा रहा मुझे अपने नीचे कमेंट में अवश्य बताना। वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।